हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज हम कर रहे हैं exercise 5.2 question number 15। For what value of n are nth terms of the APs 63, 65, 67, so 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 and 3 10 17 so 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 equal. क्या मतलब है इस क्वेश्चन का? क्वेश्चन को समझने के लिए हमने यहाँ पे ले एक एग्जांपल ली है। एग्जाम्पल में मैंने ये दो एपीज ली हैं अलग अलग। फर्स्ट एपी है 15, 20, 25, सो सो सो, ठीक है, और एक है 7, 14, 21, सो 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 ऑन, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, वो कह रहे हैं कि आपको गिवन है कि इस एपी में आगे जाकर कहीं यहाँ पर मान लीजिए एनथ टर्म है ये, ठीक है, और इस पे एपी में भी आगे जाकर कहीं यहाँ पर मान लीजिए ये, इसको मैंने कैपिटल ले लिया, ये भी एनथ टर्म है, कैपिटल ए ले लिया, ठीक है, अलग अलग एपीज हैं। अब दोनों ही एनथ टर्म हैं, दोनों ही एनथ टर्म हैं और दोनों ही इक्वल हैं, ये गिवन है, दोनों ही एनथ टर्म हैं, ठीक है, किसी पोजीशन पे जाके अब दोनों ही इक्वल हैं। अब एनथ टर्म का मतलब हम पहले समझें कि जैसे कि मान लीजिए ये एपी है A one, A two, A three, ठीक है, चलते चलते इस एपी को मैंने नेमिंग दिया, देखिए A one, A two, A three और ये ए एन बोला मैंने इसको, ठीक है, स्मॉल ए एन बोला, और इसको मैं बोल देता हूँ capital A one, A two, A three और आगे चलते चलते ये हो गया कैपिटल ए एन, ठीक है, यही बोला हमने। अब इसका ए वन, ए वन का मतलब हुआ ये फर्स्ट पोजीशन की वैल्यू है, ठीक है, ए टू, ए टू का मतलब हुआ ये सेकंड पोजीशन की वैल्यू है, ए थ्री, ए थ्री का मतलब हुआ ये थर्ड पोजीशन की वैल्यू है। ऐसे ही ए एन, ए एन का मतलब हुआ कि सेम ही पोजीशन पर ये दो वैल्यूज़ हैं यहाँ पर, लेकिन हमें गिवन है कि ये जो दोनों वैल्यूज़ हैं ए एन, ये वाली और ये वाली ए एन, ये दोनों क्या हैं, इक्वल हैं, ये हमें गिवन है कि ये इक्वल हैं। अब किस पोजीशन पे ये इक्वल आएंगी, किस पोजीशन पे ये इक्वल आएंगी, पोजीशन मीन्स ये एन की वैल्यू, ये वाली, कि किस पोजीशन पर ये दोनों वैल्यूज़ इक्वल आ सकती हैं, ठीक है, किस पोजीशन पर, जैसे ये फर्स्ट फर्स्ट पोजीशन थी, ये सेकंड सेकंड, ये थर्ड थर्ड पोजीशन। अब ये एन की वैल्यू यहाँ पर क्या होगी कि ये दोनों वैल्यूज़ इक्वल आएंगी, ये गिवन दिया है कि इक्वल आएंगी, एन की वैल्यू बताओ, ठीक है, गिवन है कि ये दोनों वैल्यूज़ इक्वल आएंगी, हमें एन की वैल्यू निकालनी है। अब जैसे यहाँ पे दोनों एपीज अलग-अलग हैं तो देखिए इसका डिफरेंस जो है हमने देखा कि 5 है, स्मॉल डी ले लिया और इसका डिफरेंस देखिए क्या है, सेवन है, ठीक है, इसको हमने कैपिटल डी ले लिया। तो स्टूडेंट्स अगर ध्यान से हम इन दोनों एपीज़ को देखें तो हमें नज़र आएगा, क्या नज़र आएगा देखिए, 15, 20, 25 और यहाँ आएगा 30, यहाँ आएगा 35 और यहाँ 7, 14, 21, यहाँ आएगा 28 और यहाँ 35। ध्यान से देखिए ये कौन सी पोजीशन थी, फोर्थ, और ये भी फोर्थ, और ये फिफ्थ, और ये भी फिफ्थ, ठीक है। तो ये जो हमने आसान सी एग्जांपल ली, इससे हमें समझ आया कि कोई दो एपीज अगर हम लें तो आगे जाकर एक वैल्यू सेम आ सकती है किसी एक पोजीशन पर। फिफ्थ पोजीशन पर हमारी जो वैल्यू है वो सेम आ रही है, ठीक है। तो इसी तरह हम इन दोनों एपीज में गिवन दिया है कि जो एनथ इनकी वैल्यू है वो सेम है। यहाँ पर हमें गिवन दिया है कि इक्वल है nth value, A N is equal to A N, और हमें वो एन की वैल्यू निकालनी है जिस पर ये दोनों वैल्यू सेम आएंगी, ठीक है, सेम है, गिवन दिया है और एन की वैल्यू निकालनी। जैसे कि यहाँ पर दोनों वैल्यू सेम आ गई, 35 35 किस पोजीशन पे आई, किस एन की वैल्यू पे आई, 5, n is equal to 5 पे आई। तो यहाँ हमें एन की वैल्यू निकालनी है कि किस एन की वैल्यू पे दोनों वैल्यू सेम आएंगी, ठीक है। गिवन है कि सेम है और एन की वैल्यू निकालो, ठीक है। तो चलिए करते हैं। हमारे पास जो एपीज हैं वो क्या है, देखिए 63, 65, 67, सौ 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 ए ए एन, ठीक है, ये टर्म आएगी आगे जाके। और ये क्या है हमारे पास थ्री कॉमा, ये three comma ten comma seventeen comma सौ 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 आगे जाके आ गया, इसको हमने मान लिया कैपिटल एन, ठीक है। अब उसने हमें गिवन दिया है, ये गिवन है हमें कि जो ए एन है वो बराबर है A N, small A N है वो बराबर है कैपिटल ए एन के। वो तो कह रहा है कि ये बराबर आएंगी, अब कौन से नंबर पर आएंगी, बराबर ये आएंगी, तो it means given है कि बराबर आएंगी, ठीक है। अब कौन से नंबर पे आएंगी, एन निकालना है, यही डिस्कस किया ना हमने। तो क्या करेंगे, देखो ए एन का फॉर्मूला क्या होता है हमें पता है, यहाँ इसकी position A one, A two, A three, ठीक है। तो ये पोजीशन हमारे हमने ए एन मानी है, यहाँ पर क्या है ये कैपिटल ले लेते हैं A one, A two, A three, और इसकी पोजीशन क्या है कैपिटल ए एन, ठीक है। तो देखिए क्या आएगा अब ए एन में हमें पता है फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D, हम पढ़ चुके हैं। ए क्या होती है फर्स्ट टर्म, और यहाँ पर फर्स्ट टर्म इस इसकी बात कर रहे हैं स्मॉल ए जो हमने लिया है, यहाँ पर फर्स्ट टर्म है हमारी, यहाँ लिख लेते हैं ए वन हमने फर्स्ट टर्म गिवन है sixty three D, small D लिया, डिफरेंस कितना है sixty five minus sixty three that is two, so difference हमारा टू आ गया, ठीक है। एक चीज़ हमारे पास ये है, स्मॉल ए और स्मॉल डी हमने निकाल लिया। उसके बाद कैपिटल ए की बात करें हम तो हमारे पास फर्स्ट टर्म यहाँ पर क्या है, इसकी थ्री है और उसके बाद हमारे पास ये डिफरेंस हमने कैपिटल डी मान लिया तो ये आ गया ten minus three that is seven, so capital D आ गया सेवन। इस तरह से हमारे पास दो ए पीस का अलग अलग फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस आ गया। सो, ये अभी हम ले रहे हैं स्मॉल इसकी इसकी बात कर रहे हैं तो यहाँ पर फर्स्ट टर्म तो ए वन है, डिफरेंस तो डी ही है, ठीक है, स्मॉल डी, ओके। तो यहाँ पर हमने क्या लिया है, A one capital plus N minus one into capital D. अब हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने एन की वैल्यू स्मॉल ही रखी, दोनों जगह सेम रखी। स्टूडेंट्स यहाँ हमने एन की वैल्यू सेम इसलिए ली है क्योंकि यहाँ पर हमारी जो पोजीशन है ये वाली एनथ और ये एनथ दोनों सेम पोजीशन पे हैं, ठीक है। तो एन हमने सेम लिया है। अब पुट करेंगे हम वैल्यू ए वन की क्या है, sixty three plus N minus one और डी की वैल्यू कितनी है टू, ओके। और यहाँ पर क्या है ए वन, ए वन की वैल्यू कितनी है three plus N minus one और कैपिटल डी कितना है हमारे पास सेवन। अब हम इसे सोल्व करेंगे, ये क्या आ गया sixty three plus two N minus two three plus seven N minus seven. So ये आ रहा है हमारे पास सिक्सटी थ्री माइनस टू, ये आ गया sixty one plus two N equal to, ये आ गया थ्री माइनस सेवन कितना होगा three minus seven minus four plus seven N. और उसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए इसको मैं टू एन को इधर ले आता हूँ और माइनस फोर को उधर ले जाता हूँ, ये आ गया sixty one plus four is equal to two N, उधर जाके माइनस का हो जाएगा ना ये, तो ये आ गया seven N minus two N, ये आ गया सिक्सटी फाइव और ये आ गया हमारे पास five N, okay. So sixty five over five is equal to N, that is thirteen. तो थर्टींथ पोजीशन ऐसी आएगी, थर्टींथ पोजीशन ऐसी आएगी जिस पर इस एपी में ये ए थर्टीन ऐसी वैल्यू आएगी और ये कैपिटल ए थर्टीन ऐसी वैल्यू आएगी जो कि सेम आएगी, सेम आएगी क्योंकि हम स्टार्टिंग में ही ले चुके थे कि small A N equal to capital A N. इसकी एनथ टर्म और इसकी एनथ टर्म अगर हम सेम ले लें, ले ली हमने, हाँ गिवन है, ले लें, तो एन की वैल्यू क्या होगी वो निकाली हमने कि अगर इसकी एनथ टर्म और इसकी एनथ टर्म सेम ले लें तो ले ली, ठीक है, सेम ले ली। अब कैलकुलेशन किया, कैलकुलेशन करने के बाद अब वो एन की वैल्यू, वो वाली वैल्यू आ गई जो हमें एनथ टर्म इसकी और ये एनथ टर्म इसकी वैल्यू को सेम देगी। अब इसको हम वेरीफाई भी कर सकते हैं कि क्या A thirteen, small A thirteen और कैपिटल ए थर्टीन जो है वो सेम आएगा। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं, अभी वेरिफिकेशन कर सकते हैं, तो वो, वो भी हम करते हैं, ठीक है। सो पहले निकालते हैं हम ए थर्टीन, इसका, इस ये ए थर्टीन की वैल्यू अगर मैं निकालना चाहूँ तो कैसे आएगी, A thirteen is equal to A plus thirteen minus one into D, ठीक है। तो ये क्या आएगा, A means A one, first term is sixty three plus twelve D, D कितना है टू, सो ये कितना आ गया हमारे पास sixty three plus twelve to ज़ा ट्वेंटी फोर, that is कितनी आ रही है ए थर्टीन की वैल्यू, वो आ रही है four three seven six two eight, eighty seven, ठीक है, आ गई। अब उसके बाद हम देखेंगे कि इसकी ए थर्टीन भी यही आ रहा है, चेक करते हैं। एन की वैल्यू थर्टीन आई थी ना, हमने कहा था ए थर्टीन स्मॉल और A capital A thirteen same आना चाहिए अब वेरिफिकेशन में, क्योंकि हमारी कंडीशन थी कि ये दोनों सेम है, गिवन है कि दोनों सेम है और एन की वैल्यू तब ये होनी चाहिए, ठीक है, ये आएगी। तो चलिए अब ए थर्टीन की वैल्यू चेक करते हैं। ये हम कर रहे हैं वेरिफिकेशन, ठीक है, ये वेरिफिकेशन कर रहे हैं हम। सो ए थर्टीन क्या आएगा, ये A one plus N minus one into D, so that is A one. A one क्या है, three plus, N, N कितना है thirteen minus one into D कितना है सेवन। सो हमारे पास आ गया ये, देखिए कितना आ रहा है ये, ये आ गया three plus twelve into seven, that is three plus twelve seven सा एटी फोर, यस एटी सेवन हमारे पास ए थर्टीन स्मॉल की वैल्यू एटी सेवन और कैपिटल ए थर्टीन की वैल्यू भी आई एटी सेवन। तो एटी सेवन ऐसी वैल्यू है जो कॉमन आएगी, सेम आएगी दोनों एपीज में आगे चलकर थर्टींथ पोजीशन पर, थर्टींथ पोजीशन पर जो इस एपी की वैल्यू भी 87 आएगी, इस एपी की वैल्यू भी 87 आएगी, सेम आएगी, हमने चेक कर लिया, ये वेरिफिकेशन है, ठीक है। आपका आंसर वैसे ये 13 है, यहाँ तक है, ये हमने सिर्फ पर्सनली चेक करने के लिए आपको, आपके साथ डिस्कस किया, ठीक है। तो चलिए अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। स्टूडेंट्स अब करें हम next question, question number 16, determine the AP whose third term is 16, okay, and the seventh term exceeds the fifth term by 12। Question को हम समझेंगे। पहले ये देखिए हमारे पास गिवन क्या है कि थर्ड टर्म यानी कि ए थ्री क्या है 16, ठीक है, ए थ्री है हमारे पास 16 और ए थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, A plus three minus one into D equal to sixteen, ठीक है, और ये आ गया A plus two D is equal to sixteen, तो ये हमारी आ गई फर्स्ट इक्वेशन।
फर्स्ट लाइन से हमारे पास आ गई ये फर्स्ट इक्वेशन कि थर्ड टर्म उसने हमें 16 दी है, ठीक है, ये गिवन है हमें, ठीक है, ये पढ़ा determine the AP whose third term is 16। अब ये क्या दिया है आगे उसने, देखिए and the seventh term, seventh term, now अब क्या बोला है कि seventh term is, seventh term exceeds the fifth term. मतलब क्या है इसका कि जो सेवंथ टर्म है exceeds the fifth term by 12, वो फिफ्थ टर्म से 12 ज़्यादा है। हम्म, सेवंथ टर्म एक्सीड्स ज़्यादा, exceeds the fifth term by 12। फिर सुने कि सेवंथ टर्म जो है वो फिफ्थ टर्म से ज़्यादा है, कितनी? 12 ज़्यादा है। सेवंथ टर्म फिफ्थ टर्म से 12 ज़्यादा है, ठीक है। Seventh term exceeds the fifth term by 12, seventh term fifth term से 12 ज़्यादा है, ये भी गिवन है। तो चलिए स्टार्ट करें। अब ए सेवन को हम क्या लिख सकते हैं, A plus seven minus one into D is equal to A five क्या होगा, A plus five minus one into D, ठीक है। और ये 12 मैंने एज इट इज़ यहाँ पर लगा दिया, ओके। तो अब क्या करेंगे हम, A plus six D equal to A plus four D plus twelve, ठीक है। हमें ए पी निकालनी है, डिटरमिन द ए पी। ये हमें गिवन दिया था थर्ड टर्म, वहाँ से एक इक्वेशन आ गई। ये हमें गिवन दिया था उसने कि सेवन्थ टर्म फिफ्थ टर्म से 12 ज़्यादा है, ठीक है, लिया हमने और यहाँ तक पहुँच गए। हमें एपी निकालनी है। अब एपी निकालने का मतलब है कि हमें निकालना है, क्या निकालना है, फ-, ये A, A one, A two, A three, A four, so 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 so. अब ये एपी निकालनी है हमें, यानी कि उसकी टर्म्स निकालनी है सारी, ये first second third fourth fifth so so so. अब देखिए एपी निकालने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, ठीक है। तो हमें फर्स्ट टर्म चाहिए, उसके लिए ए चाहिए, और हमें कॉमन डिफरेंस चाहिए यानी कि डी भी चाहिए। तो दो चीज़ें चाहिए किसी भी एपी को निकालने के लिए, हमें उसकी फर्स्ट टर्म और उसका कॉमन डिफरेंस निकालना होता है, ठीक है। तो अभी यहाँ से देखते हैं, एक कंडीशन हमारी ये आ चुकी थी, ये इक्वेशन ये, और दूसरी हमारी ये आ रही है। तो चलिए अब करते हैं कैलकुलेशन। तो इस ए को मैं, ये चला गया उधर, तो ये माइनस ए हो गया, ये इसको भी ले जाते हैं माइनस फोर डी और इक्वल टू ट्वेल्व इधर ही रहने दिया, ठीक है, ये ट्वेल्व इधर ही है। सो ये ए ए कट गया, हमारे पास आ गया four, six minus four that is six D minus four D that is two D, और ये आ गया ट्वेल्व, तो डी की वैल्यू क्या आ गई, two D is equal to twelve, so D की value twelve over two that is six, ठीक है, टू सिक्स ट्वेल्व, ये आ गई हमारे पास डी की वैल्यू। अब ए की वैल्यू कैसे आएगी, इसको हम वन, फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दें, पुट इन वन, वन में पुट करेंगे डी की वैल्यू को तो क्या आ जाएगा, ए प्लस क्या है ये two D equal to sixteen, okay, तो डी की वैल्यू यहाँ पे पुट करें सिक्स, तो A plus two into six equal to sixteen, A plus six two ज़ा twelve equal to sixteen, A is equal to sixteen minus twelve that is A is equal to four. So ये हमारे पास आ गई फर्स्ट टर्म इसकी, इस ए पी की जो हम निकालना चाह रहे हैं, फर्स्ट टर्म आ गई, और ये आ गया हमारे पास कॉमन, कॉमन डिफरेंस, ठीक है, कॉमन डिफरेंस भी आ गया। So common difference that is D, और फर्स्ट टर्म हमारे पास आ गई ये, ठीक है। सो अभी हमारे पास कॉमन डिफरेंस भी है और फर्स्ट टर्म भी है, तो स्टार्ट करेंगे A one that is first term, वो तो यही आ जाएगी ए वन फोर ही आ गई। दूसरी टर्म क्या आएगी, A plus two minus one into D, ये आ गई ए प्लस वन डी, ठीक है। सो ए टू की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, ए कितनी है फोर और डी कितना है सिक्स, ए टू की वैल्यू आ गई टेन। ए थ्री की कितनी आएगी, A plus three minus one into D, so A three की वैल्यू आ गई ए प्लस टू डी, और ए थ्री है हमारे पास, ए कितना है फोर, टू डी, डी कितना है सिक्स, सो ये कितना आ गया ए थ्री हमारे पास फोर प्लस सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व दैट इज सिक्सटीन, ठीक है। तो इस तरह हमारे पास चलता रहेगा। मैंने तीन वैल्यूज़ निकाली, आप चाहो तो ए फोर और ए फाइव भी निकाल सकते हो, तो हमने कम से कम तीन वैल्यूज़ यहाँ निकाल दी हैं, ठीक है। तो हमारी ए पी क्या आ गई, A one comma A two comma A three comma सो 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 सो, ठीक है। तो कितनी आ गई हमारे पास, तीन वैल्यू निकाली हमने, ठीक है। तो कितना आ गया हमारे पास A one that is four, four comma A two की वैल्यू कितनी, ए टू की वैल्यू टेन कॉमा ए थ्री की वैल्यू कितनी सिक्सटीन, ठीक है। और ये चलता जाएगा टिल इनफाइनाइट, ठीक है। सो आई होप आपको समझ आ गया होगा। Thank you so much for watching this channel, take care, bye bye.